Good morning children. Today we are going to continue <coughs> our <coughs> next video from chapter 13 Tidal Waves and Tsunami. High speed tidal waves or storm storm waves in the ocean are known as tsunami. यानी कि समुद्र समुद्र में जो टाइडल वेव्स होते हैं, यानी कि जो ज्वार भाटा उठता है, लहरें जो काफ़ी ऊँची और नीचे गिरती हैं, इस प्रकार की <coughs> इस प्रकार का जो वेव्स ज़्यादा ऊँचा होता है फिर नीचे गिरता है, तो अगर बहुत ही ज़्यादा स्पीड कंडीशन में ये चीज़ें होती हैं तो इसको हम सुनामी के नाम से जानते हैं। The tsunami is caused mostly by earthquakes under the sea, यानी कि ये इसके होने के कारण होता है कि समुद्र के सतह के नीचे अर्थक्वेक का आना, यानी भूकंप आना, बाय अंडर वाटर लैंडस्लाइड्स और अदर अंडर वाटर डिस्टर्बेंस। इस <coughs> due to this <coughs> tsunami cause, tsunami is caused, यानी कि सुनामी को हम बच्चों स्पेलिंग जो होती है इसकी हम लिखते हैं T S U N A M I, जिसमें टी जो होता है वो साइलेंट होता है, सिर्फ इसे हम सुनामी के नाम से जानते हैं। और आपने न्यूज़ वगैरह में भी सुना होगा कि बहुत साल पहले, आई डू नॉट रिमेंबर, हो सकता है तो इस लेसन में वो डेट दिया हो, on 26 December 2004 a tsunami disaster occurred in Indian Ocean, यानी कि 26 दिसंबर को 2004 में एक बार सुनामी आई थी जिसने बहुत ही पूरी ज़िंदगी को तबाह कर दी, यानी कि जितने भी लिविंग बींग्स थे उसके आसपास के एरिया में जानवर थे, काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ था। <coughs> The storm waves as high as 15 meter and traveling at a speed up to 100 miles per hour in the open ocean have been recorded. यानी कि जो स्टॉर्म वेव्स आते हैं, यानी कि जो तूफान वाले जो लहरें उठती हैं, आपने समुद्र में कितने बच्चे समुद्र के किनारे गए होंगे तो आपने देखा होगा कि लहरें आती हैं फिर लहरें वापस जाती हैं, लेकिन वो काफ़ी <coughs> कम स्पीड से आती हैं और कम स्पीड से जाती हैं। बट स्ट्रॉम वेव्स क्या होते हैं कि ये बिल्कुल तूफान की तरह आती है और काफ़ी ही स्पीड से, speed up to 100 miles per hour या फिर 700 माइल्स पर हावर के अकॉर्डिंग ये आती है। And the storm waves has high as 15 meter and traveling at a speed up to 100 miles per hour in the open ocean have been recorded. यानी कि इसका रिकॉर्ड, इसको रिकॉर्ड किया गया है कि इतने माइल्स 100 माइल्स पर हावर की दर से ये स्ट्रॉम वेव्स जो है वो आते हैं। The tsunami moves towards the shore may causes heavy destruction, यानी कि जब ये किनारे की तरफ बढ़ते हैं तो काफ़ी ज़्यादा लाइफ प्रॉपर्टी को डैमेज करते हैं।
डिस्ट्रैक्ट करते हैं। It can causes flood, इसके कारण फ्लड हो सकता है, यानी कि बाढ़ आ सकती है। किल और इंजर एनिमल्स और पीपल, अपरूट ट्रीज यानी पेड़ों का उखड़ जाना, and damage buildings also. On 26 December 2004, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, a tsunami disaster occurred in Indian Ocean, यानी हिंद महासागर में एक ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को सुनामी डिजास्टर ऑक्योर हुआ था। And it causes by the earthquake of magnitude, यानी उस समय जो अर्थक्वेक जो हुआ था उसका मैग्नीट्यूड था 9.0 on the Richter scale in coast of Indonesia, and it, it affected about 11 countries such as Indonesia, Sri Lanka, India और थाईलैंड। यानी उसने उस समय 11 देशों को तबाह किया था, यानी कि वहाँ पे भी ये चीज़ें हुई थी, जैसे कि इंडोनेशिया है, श्रीलंका है, इंडिया है, थाईलैंड है। It was one of the biggest natural calamities ever seen, यानी कि वो <coughs> सबसे बड़ा नेचुरल डिज़ास्टर था, यानी कि इससे पहले लोगों ने इस प्रकार की सुनामी नहीं देखी थी। More than three hundred thousand people were killed and many people became homeless, यानी कि उस समय बहुत सारे लोगों की जान भी गई, कुछ लोग बेघर हो गए। A number of people in the coastal area of Tamil Nadu and Kerala died in this disaster. उस समय जो कोस्टल एरिया पे जो राज्य हो, होते थे, उस वहाँ के बहुत सारे लोग, पीपल जो है वो मर गए, वहाँ की बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ डिस्ट्रॉय हो गई, वहाँ पेड़ पौधे यानी कि वहाँ का जीवन ही नष्ट हो गया। Nowadays there are modern methods to know about the occurrence of tsunami in advance, यानी कि आजकल साइंस इतनी मॉडर्न हो चुकी है, यानी टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ चुकी है कि ये सारे जो अक्योरेंस होते हैं, यानी कि नेचुरल डिज़ास्टर्स जैसे कि अर्थक्वेक है और सुनामी है, तो इस प्रकार के अक्योरेंस होने से पहले ही <coughs> लोगों को ये चीज़ों से आगाह कर दिया जाता है, यानी अर्ली वार्निंग दे दी जाती है ताकि लोग अपने चीज़ों को लेकर सतर्क हो जाए या फिर वहाँ से एक वहाँ उस प्लेस से दूसरे प्लेस पे मिग्रेट कर ले। Early warning system are made so that the people of those area may be shifted to safer place to protect their lives. यानी कि इसके कारण क्या होता है कि जब हमें पहले से ही पता रहेगा कि नहीं यहाँ पे कुछ आपदा आने वाली है, तो लोग एक से दूसरे जगह पे शिफ्ट हो जाते हैं, अपने घरों को बचा लेते हैं, अपने प्रॉपर्टीज़ को कहीं ना कहीं। अगर एक ही बार अगर सुनामी आ जाती है तो उस समय हमारे पास समय नहीं रहता है कि हम किसको बचाएँ, है ना। तो बच्चों ये सारी जो चीज़ें होती हैं नेचुरल डिज़ास्टर, जैसे कि अर्थक्वेक होना, ज्वालामुखी का फटना, तो ये प्राकृतिक जो आपदाएँ हैं किसी न किसी रीज़न के वजह से होती हैं। Then next, <coughs> नेक्स्ट is drought यानी कि सूखा पड़ना, यानी विदाउट रेन। अगर काफ़ी समय तक, काफ़ी लंबे पीरियड तक बारिश नहीं होती है या वन ईयर या फिर कई वर्षों तक किसी रीजन में बारिश नहीं होती है तो इस प्रकार के, इस प्रकार के एरिया को हम कहते हैं ड्राफ्ट एरिया, यानी कि सूखा पड़ना। तो children, I am going to close this video. Thank you for.